जो प्रोफेशनल स्ट्रेंथ हमें चाहिए होती है, कैसी कैसी चाहिए, जैसे we need to withstand lot of external and internal pressures. कैसे होते हैं? लोगों के प्रेशर, सोसाइटी के, शैतान, नफ्स है, डिजायर्स हैं। We need clarity of the concept, intention हमारी सही हो, कुरान एंड सुन्ना के अकॉर्डिंगली हम किसी से बात कर रहे हों, लेंस हमारा वो हो। Then we need strength for ourselves, जितनी हमारी लाइफ में टेस्ट ट्रायल्स आते हैं उनसे हमने कैसे कोप करना है। And we need a beautiful character, हमारा अखलाक कैसा हो। जो दिल मजबूत होता है, क्योंकि मैंने आपको कहा ना, this is the condition of your heart, तकवा, तो ये आपके अंदर क्या लेकर आता है? ये आपके अंदर सब्र लाता है, शुक्र लाता है, फॉरगिवनेस आसान करता है, पर्पस ऑफ लाइफ आपको हेल्प करता है डिफाइन करने में। It's an amazing concept. यानी हमने Ramadan को कभी इस तरह देखा ही नहीं, we just saw it as a ritual, बस बचपन से सब रोजे रख रहे हैं। अगर हम इंटरव्यू लेना शुरू करें, आप रोजे क्यों रखते हैं? सब रखते हैं, वो दरअसल हमारे घर में सब रख रहे हैं, हम बचपन से रख रहे थे इसलिए हम रख रहे हैं, वो दरअसल बस फर्ज है ना इसलिए रखते हैं। We have very vague answers, we have not actually dug deep into the concept कि क्या करना चाहिए इसमें। इसीलिए आप देखें कि अनलिमिटेड ब्लेसिंग्स हमें बताई गई हैं। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम said, when the month of Ramadan enters, the doors of heavens are opened up and the doors of Jahannam are closed and the shayateen are chained. लेकिन हम इतने ट्रेंड हो चुके हैं कि उसमें एक महीने में भी हम अनफोकस्ड ही रहते हैं, कोई काम नहीं छोड़ते, बल्कि गुस्सा भी बढ़ा देते हैं, लड़ाइयाँ भी बढ़ा देते हैं, और हर एक को ये कहते हैं मुझे रोज़ा लग रहा है इसलिए मुझे गुस्सा आ रहा है, मेरा दिमाग ऑलरेडी ख़राब है और ख़राब ना करना। तो फिर हमारा फोकस क्या होगा एज अ मुस्लिम डॉक्टर? सबसे पहले तो we need to have believe in Allah's hikmah. वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा, whosoever fears Allah and keeps his duty to him, he will make a way out for him from anything. कितनी सिचुएशंस हैं जब हम एज प्रोफेशनल ही स्टक हो जाते हैं, पेशेंट्स के डायग्नोसिस में हो जाते हैं, उनकी मैनेजमेंट में हो जाते हैं, अपने करियर चॉइसेस में हो जाते हैं। तो जो इंसान तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसके लिए वे आउट निकालता है, और ऐसा खूबसूरत वे आउट निकालता है कि उसने सोचा ही नहीं होता। गाइडेंस अल्लाह ताला की तरफ से उसको मिलती है। और आगे फिर ये बताया गया कि रिज़्क भी अल्लाह ताला जहाँ से चाहता है उसको देता है, उसको रिज़्क की भी फिक्र नहीं होती, जो उसको मिलना होता है ना वो मिल जाता है। सारा दिन पेट्रोल प्राइस हाइक पे और बिलों पे नहीं रोता धोता रहता, वो अल्लाह के आगे रोता है, तहज्जुद पढ़ता है, नमाजें पूरी करता है, अपने अखलाक को बेटर करता है, सिंसियरिटी से अपनी स्टडीज़ को करता है कि I am going to be dealing with human life. ये जो मैंने एक क्लास बंक की है ना, और इसमें जो सब्जेक्ट मैंने मिस कर दिया है ना, हो सकता है एग्ज़ाम में तो मैं किसी ना किसी तरह पास हो जाऊं, लेकिन when I will be actually dealing with my patient, वहाँ पे ये मेरे लिए प्रॉब्लम होगी, ये मेरा एरिया वीक रह जाएगा।
यहाँ पे मैं वो सही तरह से काम नहीं कर सकूँगा। इसी तरह हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को ओन करना सीखते हैं। वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत ऐदीकुम व याफू अन कसीर। Surah Shura verse number 30. And whatever strikes you of disaster, it is for what your hands have earned, but he pardons much. ये याद रखता है इंसान के तकवा में सिखाता है कि अल्लाह ताला तो हमारे साथ हर वक्त इंसाफ कर रहा है। अल्लाह सुबहान ताला has given us a very beautiful life. अब अगर हम खुद जंक लेते हैं, खुद हम गलत फैसले अपने लिए करते हैं, तो कौन सफ़र करेगा? हुँ? हम फिर कहें कि जी मेरी किस्मत ख़राब है, मेरे साथ ऐसे क्यों हो रहा है, मेरी लाइफ में ये चैलेंजेस क्यों आ रहे हैं। We are making that choice, not अल्लाह सुबहान ताला। तो हमें इस बात पे भी फोकस करना चाहिए कि I need to own my own responsibility. अम्मा बाबा भी घर में कहते हैं ना, बेटे तुम कब बड़े होगे, अभी तक तुम कोई काम नहीं कर सकते। आप देखिए ना, ना हम अपने घर वालों को किसी काम में हेल्प करते हैं, हर बात पे हम ये कहते हैं पढ़ाई हो रही है, बहुत सख्त पढ़ाई हो रही है। अम्मा अब्बा कहते हैं पता नहीं कौन सी पढ़ाई हो रही है, नंबर भी नहीं आ रहे और सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं आ रही। एंड दुआज, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। And when my slave asks you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, concerning me, then answer them, and I am indeed near. I respond to the invocations of the supplicant when he calls on me. Surah Al-Baqarah, verse number 186. दुआएं मांगा करें, पेशेंट्स के लिए भी दुआ किया करें, अपने लिए भी दुआ किया करें, अपने घर वालों के लिए, अपने चैलेंजेस के लिए। Don't cry on your social media accounts, cry in front of Allah सुब्हानहू तआला। और फिर कुरान के साथ अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआन मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदुज़ ज़ालिमीना इल्ला खसारा। We send down from Quran that which is a healing and mercy to those who believe. Surah Al-Isra, verse number 82. किसके लिए खसारा है? ज़ालिमीन के लिए, जो खुद गलत फैसले करते हैं। सो रियलिटी ऑफ लाइफ हमारे लिए क्या है? We need to detach ourselves from whatever materialism is teaching us. थोड़ा अकल तो इस्तेमाल किया करें ना किसी मामले में। वैसे हम अपने आप को इतना सुपर इंटेलिजेंट समझते हैं, फिर वो फैसले करते हैं जो कि सारी दुनिया भी बता रही है कि look they are not right. लेकिन अगर कोई हमें दीनदार इंसान बता दे तो हम फौरन अपने आप को स्विच ऑफ करके कहते हैं वो ये तो कुछ इंजॉय ही नहीं करने देते लाइफ को। बैलेंस और मॉडरेशन लेकर आए।
अल्लाह ताला ने हमारी बॉडी को भी बैलेंस पे बनाया। हम हर वक्त लैब टेस्ट में और जो कुछ हम पढ़ते हैं उसमें देखते हैं। पहले हमें फिजियोलॉजी पढ़ाई जाती है, फिर पैथोलॉजी पढ़ाई जाती है। फिजियोलॉजी में हम देखते हैं look what a beautiful balance is there. और पैथोलॉजी में बताया जाता है इतना सा भी कोई चेंज आ गया कहीं पे गया, वो स्ट्रक्चर गया, उस स्ट्रक्चर की वजह से पूरी बॉडी में क्या कुछ हो रहा है वो हम सारा पढ़ रहे हैं। और अपने अंदर एक कंटेंटमेंट और सेटिस्फेक्शन की फीलिंग जो है वो लेकर आनी है। सो, Ramadan के लिए हम क्या अपने लिए कुछ कोई टारगेट सेटिंग करें, तीन लेवल पे काम करें अपने लिए, personal level, social level and at structural level. Bring in motivation as well as ability. कैसे करें? स्मार्ट गोल सेट करें, स्पेसिफिक गोल अपने लिए रखें। Each one of you can have a different goal for yourself. Target यही है कि मुझे तकवा चाहिए, करने मैंने वही काम है, नमाजें भी पढ़नी है, तरावी भी पढ़नी है, रोज़ा भी रखना है, सहरी इफ्तारी भी होगी, इसके साथ साथ मैंने कुरान मजीद से अपने ताल्लुक़ को मजबूत करना है। लेकिन कैसे, मुझे पर्सनल लेवल पे क्या काम करना है? I need to become a learner. तकवा बढ़ाना है ना, Ramadan का ताल्लुक तकवा से है, तो मुझे कुरान मजीद को पढ़ना है। अटेंड करें, अपनी फ्रेंड्स को भी पुश करें। जो फ्रेंड्स आपको कहते हैं ना छोड़ो आज बंक करो बाहर बैठते हैं, तो उनके ऊपर प्रेशर डालें कि छोड़ो आज बंक को, क्लास में बैठते हैं। ये आपका एक पर्सनल टारगेट होना चाहिए कि जब मुझे एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, lot of time students ask me in colleges and universities हम कैसे सीखें, कहाँ जाके सीखें, तो मैं उनको कहती हूँ कि ऑनलाइन रिसोर्सेज हैं, आपके घर के करीब शाम को कुछ एक्टिविटी हो सकती है, आप अपनी फैमिली के साथ कोई लर्निंग एक्टिविटी रख सकते हैं। कुरान मजीद को Ramadan में ट्रांसलेशन के साथ ही पढ़ लें, आपको बहुत कुछ समझ आ जाएगा। लेकिन आपको तो बिल्कुल एट your foot step मिल रहा है अपॉर्चुनिटी, तो अभी से नियत करें कि वो ये मेरा पर्सनल गोल होना चाहिए कि मुझे इसको अटेंड करना है। दूसरा पर्सनल चेंज अपने अंदर ये लाएं कि जब आप कुरान में से पढ़ें during the month of Ramadan, तो अपने लिए एक चेकलिस्ट बनाएं, मैंने कहाँ अपने आप को येस बोलना है, कहाँ नो बोलना है। और जैसे ही आपने ये दो काम किए, आपके अंदर पर्सनल लेवल पे एबिलिटी भी आएगी टू प्रैक्टिस, दूसरा मोटिवेशन भी आएगी। मसलन नमाजें पहले नहीं पढ़ी जाती थी, बड़ी आप कोशिश करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, आप जब पूरा Ramadan लर्न करते रहते हैं, लर्न करते रहते हैं, अब आप नमाजें पढ़ना शुरू कर देते हैं, this gives you such a high, वो ऐसा डोपामीन जाता है ना कि really I always thought of myself as a failure and now I am able to do it, wow what an achievement.
What a sense of success. आपको लगता है कि मैं अपने आप की ग्रिप में आ गया हूं। सोशल लेवल पे चेंज क्या होनी चाहिए? फ्रेंड्स कौन से? हम अपने फ्रेंड्स को छोड़ तो नहीं सकते। आपको पता है ना, we are sum of five people we hang out with. अगर चार लोग सिगरेट पी रहे हैं, वेपिंग कर रहे हैं, ड्रग्स ले रहे हैं, हराम रिलेशनशिप में हैं, तो आप मासूम बच्चे नहीं होंगे उनके साथ। आप भी उसमें से कुछ ना कुछ कर रहे होंगे, if not hundred percent, fifty to sixty percent. अच्छा, और कुछ नहीं तो पैसिव स्मोकिंग से उतने ही इंपैक्ट ले रहे होंगे, और एक दिन उनमें से कोई ना कोई काम आप करना शुरू कर देंगे। तो हम फ्रेंड्स को छोड़ तो नहीं सकते, लेकिन हम ये कर सकते हैं कि Ramadan के लिए टारगेट बना लें to stick to those people who are working on तकवा। यानी हम जो हासिल करना चाह रहे होते हैं, हम उसके लिए वो वाला टारगेट रखते हैं। हम कहते हैं अच्छा, मसलन कोई लड़की कहती है कि मुझे हेड कवरिंग बहुत मुश्किल लगती है, लेकिन मैं करना चाहती हूँ, then stick to someone who is covering the head. It will have an indirect impact on you. कोई लड़का कहता है मुझे गुस्सा बहुत आता है, मैं जगह जगह लड़ता हूँ, I need to be someone जिसका धीमा मिजाज है, who has control over the anger. तो फिर आप क्या करते हैं, आप किसी ऐसे लड़के के साथ ज़रूर टाइम स्पेंड करते हैं, अपने फ्रेंड के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, जो बहुत सारी उन सिचुएशन में जिनमें आप गुस्सा करते हैं वो गुस्सा नहीं कर रहा। So you get to observe the behaviour कि किस बिहेवियर को हम दूसरा इंसान कर रहा है, मैं नहीं कर सक रहा, और आपके ऊपर इम्पैक्ट आता है, आप उसको ठीक करते हैं। और मेंटोर्स होने चाहिए आपकी लाइफ में, टीचर्स होने चाहिए आपकी लाइफ में जो आपको हमेशा मोटिवेट करे। लाइक आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके टीचर्स हो सकते हैं जिनको आप लुक अप करें, स्कॉलर्स को सुने। इस वक्त तो हमारे लिए इतना कन्वीनियंट है ना, पहले जैसे सहाबा इकराम थे तो कितने कितने दिनों का, महीनों का सफ़र करके जाते थे और वहां जाकर इल्म हासिल करते थे। हमने तो बस यूं अपना लैपटॉप खोलना है, फ़ोन खोलना है, एक क्लिक करना है, और अब हमने बल्कि चॉइस भी बड़ी आसान है, इसको सुने उसको सुने, इतनी चॉइसेस हैं। तो इससे क्या होगा, सोशल लेवल पे चेंज आएगी, क्योंकि कई दफ़ा अंदर हमारे चेंज होती है लेकिन बाहर के प्रेशर्स आ जाते हैं और हम उसको सस्टेन नहीं कर पाते। फिर इसके बाद स्ट्रक्चरल चेंज चाहिए, एनवायरनमेंट में चेंज चाहिए। एनवायरनमेंट में चेंज कैसे आती है? आप उस एनवायरनमेंट को अपने लिए वैसा बनाएं जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा कुरान को प्रैक्टिस कर सकें, तकवा को प्रैक्टिस कर सकें। Let's say कोई ऐप्स यूज़ करते हैं, आप अपने Ramadan के लिए अपने फ़ोन में कुरान की ऐप्स डाल लें, थोड़े से नोट्स बना लें, थोड़ा सा अपने लिए कोई टारगेट सेटिंग कर लें, तो घर में भी एनवायरनमेंट वो क्रिएट करें। मसलन I have come across people who say I am working on my taqwa, so it's going to be one month off the screen. मैंने थोड़ा सा अपने जो सोशल मीडिया उससे साइन आउट करना है या उसको बंद कर देना है इतने दिनों के लिए, फिर बाद में मैंने रमज़ान के बाद I will start doing that, opening that. तो कोई ना कोई अपने लिए ऐसा टारगेट सेट करते हैं कि इंसान स्मार्ट तरीके से पर्सनल लेवल पे, सोशल लेवल पे और सोसाइटी के लेवल पे उसको प्रैक्टिस कर सके। आप अपने पेशेंट्स को भी गाइड करते रहते हैं। और पेशेंट्स को हम कैसे फैसिलिटेट करते हैं, थोड़ा सा हम जनरल प्रिंसिपल्स को समझ लें। We need to understand the details of the patient, उसकी डिजीज़ क्या है, उसका स्टेमिना कैसा है, what medications the patient is taking, drug की एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में देखते हैं कि उसके स्केड्यूल क्या है, क्या हो सकता है, कौन सा मोड ऑफ इनटेक हो सकता है, नेचर ऑफ डिजीज़ क्या है, परमानेंट है, लॉन्ग टर्म है, टेम्प्रेरी है। Because आपसे इन्हीं सिचुएशंस के लिए patients are going to be asking you कि हम क्या करें। If the patient is sick, comes to you और आप उसे देख रहे हैं और आपको कहता है कि जी डॉक्टर साहब रोज़ा रख सकते हैं कि नहीं, तो if not urgent तो आप क्या करते हैं कि let's say कोई ऐसी ट्रीटमेंट है वो डिले हो सकती है, तो आप उसको कहते हैं हम ट्रीटमेंट डिले कर देते हैं, आप अपना रोज़ा रखें। रोज़े को हमने इंपॉर्टेंस देनी होती है। अगर कोई अर्जेंट चैलेंज है उसकी लाइफ में तो फिर आप उसको यहाँ तक कह सकते हैं कि आप रोज़ा तोड़ दें या रोज़े ना रखें और आप अपनी ट्रीटमेंट लें, because इस वक्त आपके लिए ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है। रोज़ा किस चीज़ से टूटता है, किससे नहीं टूटता, you can check out at Islam Q A dot com और you can get some authentic book from Darussalam और अलहुदा पब्लिकेशन, और उसमें भी सारी लिस्ट होती हैं जिससे आपको पता चलता है। But I can give you a brief outline कि anything that does not go past the throat, यहाँ गले से जो नीचे चीज़ नहीं जाएगी उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। जैसे टूथपेस्ट अगर गले से हलक से नीचे ना जाए, आपने ब्रश किया और उसको स्पिट आउट कर दिया तो रोज़ा नहीं टूटता। टूथ एक्सट्रैक्शन अगर हलक से नीचे ना कुछ जाए तो रोज़ा नहीं टूटता। मिसवाक से नहीं टूटता, गार्गल्स करने से नहीं टूटता। जैसे लेडीज़ के लिए होता है कि उनको कहा गया है कि जब आप घर में खाना बना रही हैं, स्पेशली अगर हस्बैंड ऐसा है जो ज़रा स्ट्रिक्ट है या पर्टिकुलर है या फैमिली मेम्बर्स पर्टिकुलर हैं, तो आप उसको टेस्ट कर सकते हैं। आपने यहाँ पे रखा ज़रा सा तो उसे रोज़ा नहीं टूटता, और उसको फिर आपको टेस्ट आया और आपने स्पिट आउट कर दिया। और किससे इनहेल्ड और बाईपास जो हैं जिनसे नहीं टूटता, जैसे एनेस्थीसिया से नहीं टूटता, इनहेलर्स लोग लेते हैं। अब आप देखें इस वक्त पोलन का है, हाई काउंट आ रही है, और बहुत सी एलर्जीज इस वक्त हैं तो ऐसे लोग बहुत आ जाते हैं कि जी आ, मुझे तो एज़मा है कंट्रोल्ड है लेकिन I have to take inhalers मुझे पफ्स लेने होते हैं तो फिर मैं तो रोज़ा नहीं रख रहा तो आप बताएं कि नहीं उससे रोज़ा नहीं टूटता ईयर ड्रॉप से नहीं टूटता कोई टॉपिकल ऑइंटमेंट्स लगाने से नहीं टूटता हिजामा से नहीं टूटता। अच्छा इंट्रावीनस और इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन से नहीं टूटता लेकिन अगर कोई कहे मुझे वीकनेस हो रही है तो मैं ज़रा ग्लूकोज की ड्रिप लगवा लूँ उससे रोज़ा टूट जाएगा। और अल्ट्रासाउंड करने से स्कैन करने से रोज़ा नहीं टूटता। ईटिंग एनीथिंग अनइंटेंशनली इससे भी नहीं टूटता। अब ये बहुत लोगों के साथ होता है आपने खा लिया फिर किसी बाकी लोग आपको शॉक्ड देख रहे हैं और आप खाते जा रहे हैं आप कह रहे हैं क्या हुआ क्या हुआ? And then somebody tells you के तो रोज़ा नहीं था आप कहते हैं ओह मेरा तो वाकई रोज़ा था। सो so, उससे रोज़ा नहीं टूटता। लेकिन ये नहीं है कि अब आप कहें जो मुंह में है अब मैं पूरा कंप्लीट कर लूँ उसको फिर आपने स्पिट आउट कर देना है। किसी का कोई सेक्सुअल डिस्चार्ज हो जाता है उससे रोज़ा नहीं टूटता। गुसल उन्होंने लेना होता है लेकिन वो नहीं होता। शावर वैसे लेने से रोज़ा नहीं टूटता जैसे बहुत गर्मी हो लोग कहते हैं हम शावर ले लें रोज़ा तो नहीं टूटेगा। उसके अलावा मिसिंग सहूर अनइंटेंशनली आपकी आंख लग गई और जब आंख खुली तो सहरी का वक्त गुजर चुका था। अब आप कहते हैं कि क्या करूँ रोज़ा रख सकती हूँ कि नहीं रख सकते हैं। लेकिन रूटीन नहीं होनी चाहिए कि मैं रोज़ ही कुछ नहीं खाऊं और रोज़ ही सहरी के बगैर करूँ। सहरी में बरकत बताई गई है। आपके हाथ पे कोई कट लग गया या बॉडी में किसी पार्ट पे कट लग गया थोड़ा सा ब्लीड हो गया कहीं पे उससे रोज़ा नहीं टूटता। मतलब ज़्यादा ब्लीड हो तो ऑब्वियसली फिर तो पेशेंट क्राइसिस में होता है आप उसको वैसे ही कह देते हैं कि it's better you should not be fasting इसको आप बाद में मेकअप कर सकते हैं। What breaks your fast अगर आप आई और नेज़ल ड्रॉप्स डालते हैं क्योंकि वो जो है ना वो आपके थ्रोट में जाते हैं। अनलेस आपको कोई ऐसे ड्रॉप्स मिल जाएं जिनका कोई टेस्ट नहीं होता तो वो आप उनको फिर कह सकते हैं। लेकिन यूजुअली हम आई और नेज़ल ड्रॉप्स के लिए लोगों को कहते हैं कि आप सहरी और अफ्तारी के टाइम पे ले लें। ये जो मैंने आपको बताया कि न्यूट्रिएंट्स के लिए कोई ड्रिप और इंजेक्शन है something that gives you energy वो कुछ आप लेते हैं और हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप जो होता है उसमें रोज़ा टूट जाता है। इसके अलावा जो फीमेल मंथली साइकिल है वो हो अगर अफ्तारी से दो मिनट पहले भी हो जाए तो रोज़ा टूट जाता है। यहाँ पे हमारे कॉन्सेप्ट है कि जी बारह बजे के बाद अगर मंथली साइकिल शुरू हुआ है तो वो रोज़ा हो गया है ऐसे नहीं होता। ओके हराम से स्टेज हराम। यानी हमारे लोग क्या करते हैं सारा दिन रोज़ा रखा हुआ है गुस्सा चढ़ रहा है जैसे ही रोज़ा खोला शूट लगाई धुएं उड़ा लें। तो याद रखें जब आप वो धुआं उड़ा रहे हैं कि if it was हराम during fasting it is still हराम आफ्टर फास्टिंग तकवा में यही बता रहा है कि ये काम नहीं करना। आपको पता है कि lot of scholars say it is makruh and there is a big group of scholar who says कि इवन स्मोकिंग is हराम। जैसे अगर हम किसी के हाथ में शराब की बोतल देखें कि वो ओपनली लेके फिर रहा है तो हम कहेंगे अस्तगफिरुल्लाह। इस तरह किसी के हाथ में सिगरेट देख के भी यही सोचना चाहिए।
इवन जो एडिक्शन पे काम करते हैं experts, they call it gateway drug. जो लोग वेपिंग करते हैं और स्मोकिंग करते हैं, there is high chance of those people taking drugs. वो एक गेटवे रास्ता खुलता है उनके लिए कि वो ड्रग्स की तरफ जाते हैं। तो ये ना सोचें कि ये बाद में ये हलाल चीज़ थी, हम पता नहीं बड़े अच्छे बच्चे थे, रोज़ा रख के अब हम सुकून हासिल कर रहे हैं। अगर आपको तकवा मिल गया है तो that is good enough for your सुकून। फीमेल इश्यूज हमें थोड़े से पता होने चाहिए। जो मंथली साइकिल है इसमें रोज़ा नहीं है, इस वक्त आप फिदिया दे देते हैं उनका, यानी कि आप कुछ उसका अमाउंट दे देते हैं, कंपनसेशन दे देते हैं और बाद में उसको रखना होता है। पोस्टपार्टम ब्लीडिंग होती है, the upper limit is forty days, तो इसमें फिदिया देते हैं और लेटर उसमें कज़ा करनी होती है। और अगर मीनोपॉज हो गया है तो जाहिर है फिर आप फास्टिंग पे रहते हैं। इरेगुलर ब्लीडिंग जिनकी होती है वो क्या करते हैं, एक सर्टन टाइम फ्रेम दिया जाता है। ऐसे पेशेंट्स गाइनी में बहुत आते हैं और बहुत ज़्यादा पूछते हैं, उनके बहुत सवाल होते हैं कि हम क्या करें। तो उनको हम बताते हैं कि आपने जो है फ्रेश वज़ू के साथ नमाज़ पढ़नी है और आप रोज़े रखेंगे डिस्पाइट the fact कि आपको ब्लीडिंग हो रही है, because that is irregular bleeding जिसको इस्तिहाज़ा कहा जाता है। ठीक है, तो PV examination for gynae patients इनके लिए ज़रूरी होता है। It does not break the fast, लेकिन अगर ज़रूरत नहीं है पीवी एग्जामिनेशन की तो उस वक्त ना किया जाए। फिर कुछ लोग पिल्स ले लेते हैं कि जी हमारा मंथली साइकिल ना हो और हम सुकून से सबके साथ रोज़े रख लें, बाद में ना रखने पड़ें। So this is not recommended, इसलिए कि ये आपकी हार्मोनल पिल्स होती हैं और उससे कई दफ़ा आपका जो साइकिल होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने जो आपके ऊपर जिम्मेदारी या मुश्किल नहीं डाली, आप क्यों अपने ऊपर डालते हैं? Okay, leucorrhoea, this is like वैसे डिस्चार्ज होता है फीमेल्स को कुछ को, उससे भी बहुत लोग परेशान रहते हैं। This does not invalidate fast और your Salah, just need to follow the cleanliness standard and fresh वुज़ू जो है वो करना चाहिए। इसी तरह clarity on the type of bleeding is very important, और उसके लिए आप Islam Q A dot com पर जाकर भी डिफरेंट टाइप्स देख सकते हैं ब्लीडिंग की। और अगर आप श्योर नहीं हैं, always refer them to a mufti, ठीक है, not a regular student of Quran but a mufti, जो इन बातों को अच्छी तरह क्लैरिटी से अंडरस्टैंड करके फतवा देते हैं। आप कह सकते हैं कि आप किसी मुफ्ती साहब से पूछें। सो अभी के लिए आपकी चेक लिस्ट क्या होगी in the month of Shaban? Mental preparation, your intention, your duas, your self accountability has to start. And practical steps, you have to look around at the environment, you have to uh, look at your company, and you need to have a buddy who would help you, facilitate you for taqwa. Make a lot of duas that Allah Ta'ala helps you recharge yourself so that uh, you can achieve good heights in Ramadan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.